मैं Heeru Ferwani BA first year, paper first, Sankhya Darshan. इसमें हम पिछले लेक्चर में सांख्य का प्रकृति विकास क्रम पर चर्चा की थी। आज हम सांख्य दर्शन की ज्ञान मीमांसा पर चर्चा करेंगे। भारतीय दर्शन की जो परंपरा रही है उसमें तत्व मीमांसा हमेशा ज्ञान मीमांसा पर ही आधारित मानी जाती है। इसी तरह सांख्य मत भी जो है ज्ञान मीमांसा के आधार पर ही अपने सिद्धांतों की विवेचना करता है। भारतीय दर्शन में कुल मिलाकर के छह प्रकार के प्रमाण माने गए हैं: प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, शब्द, अर्थापत्ति और अनुपलब्धि। इनमें सांख्य दर्शन केवल तीन ही प्रमाण मानता है, प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द। अन्य प्रमाणों को वो स्वतंत्र नहीं मानता, क्योंकि वे कहते हैं कि अन्य प्रमाण जो है इन तीनों में ही, प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द में ही आ जाते हैं, इसलिए अलग से प्रमाण मानने की आवश्यकता नहीं है। अब इन प्रमाणों की चर्चा करने से पहले हमें कुछ प्रत्ययों की चर्चा करनी जरूरी है, जैसे प्रमा। प्रमा शब्द को सांख्य दर्शन में यथार्थ ज्ञान के रूप में परिभाषित किया गया है। यथार्थ का मतलब होता है वास्तविक ज्ञान, यानी जो वस्तु जिस रूप में है उसे ठीक उसी रूप में समझना प्रमा कहलाता है। दूसरा प्रत्यय है प्रमाता। प्रमाता ज्ञाता को भी कहते हैं, यानी जो ज्ञान को जानने वाला है उसे प्रमाता या ज्ञाता कहते हैं। तीसरा प्रत्यय है प्रमेय। प्रमेय का मतलब है वह विषय जिसे जाना जाए। प्रमेय को ज्ञेय भी कहते हैं। इन दोनों के बिना, यानी प्रमाता और प्रमेय के बिना हमारा ज्ञान जो है हमेशा अपूर्ण रहता है। तो सांख्य दर्शन में शुद्ध चैतन्य पुरुष जो है वो प्रमाता है, और चेतन पुरुष को बुद्धि, मन और इंद्रियों के माध्यम से अलग-अलग विषयों का ज्ञान होता है। और ज्ञान का जो आधार है, जो विषय है, उसे प्रमेय या ज्ञेय कहते हैं। यानी प्रकृति से लेकर पंच महाभूतों तक के जो 25 तत्व हैं सांख्य दर्शन में, वो प्रमेय माने गए हैं। और चेतन पुरुष के संसर्ग से ही हमारी बुद्धि को विषयों का ज्ञान होता है।
ठीक है? चौथा प्रत्यय है प्रमाण, जिसकी हम चर्चा आप करेंगे, जो आपका इस टॉपिक का विषय ही है कि सांख्य दर्शन ने त्रिविध प्रमाणों को माना है। प्रमाण का मतलब होता है प्रमा का साधन, यानी ज्ञान प्राप्ति के साधन को प्रमाण कहा जाता है। प्रमाण तीन तरह के हैं। सबसे पहला है प्रत्यक्ष, दूसरा है अनुमान और तीसरा है शब्द। प्रत्यक्ष का मतलब है इंद्रियों और पदार्थ के सनिकर्ष से, यानी संयोग से उत्पन्न जो ज्ञान होता है उसे हम प्रत्यक्ष करते हैं। यानी किसी भी वस्तु का जब इंद्रियों के साथ संयोग होता है और संयोग होने से जो साक्षात ज्ञान प्राप्त होता है उसे ही प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। जैसे कोई पुस्तक सामने टेबल पर रखी है, उसका हमारी चक्षु इंद्रियों के साथ संयोग होता है, तो उस पुस्तक के कारण हमारी चक्षु इंद्रिय पर एक विशेष प्रभाव पड़ता है, जिसका विश्लेषण हमारा मन करता है। तो इंद्रिय और मन के व्यापार से बुद्धि पर प्रभाव पड़ता है। उसके बाद वो वस्तु का आकार ग्रहण कर लेती है। ठीक है, जैसे आपको पहले भी बताया था कि बुद्धि तो हमारी जड़ है, किंतु पुरुष के चैतन्य का प्रतिबिंब जब बुद्धि पर पड़ता है तो वो चेतन के समान प्रतीत होने लगती है और तभी वो वस्तु को ग्रहण भी करती हैं। एग्जाम्पल जैसे दर्पण में प्रतिबिंब, दीपक का हम प्रतिबिंब रखें तो सारी वस्तुएँ जो है प्रकाशित हो जाती है। उसी तरह से बुद्धि पर भी चैतन्य पुरुष का प्रतिबिंब पड़ता है तो वो सारी वस्तुएँ आलोकित हो जाती है। यही प्रत्यक्ष प्रमाण है। ठीक है, अब प्रत्यक्ष के भी सांख्य दर्शन में दो रूप माने गए हैं, निर्विकल्पक और सविकल्पक प्रत्यक्ष। निर्विकल्पक प्रत्यक्ष यानी वस्तु के प्रथम क्षण का जो ज्ञान होता है, यानी जिसकी केवल प्रतीति मात्र होती है, आभास मात्र होता है।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे।